गर्मियों की वो सुभा रोज की तरहा रोशन थी सब पक्षी सुभा होने के साथ ही अपने अपने कामों में लग गे थे मिठू तोता अपने घूँशले को मुख्तलिफ रंक के धागों से सजा रहा था और पक्षियों के पंक लगा-लगा कर अपने घूँशले को नरम और अराम्दे बना रहा था चोटी चिडिया अपनी बेटी के साथ बैठी भोजन को जाने की तियारी कर रही थी जिरिया ने निया निया लकडियों का पका घर बनाया था इसलिए वो आज बहुत खूश थी गुरिया बेटी, मेरी बड़सों से इच्छा थी कि मेरा भी लकडियों से बना पका घर हो आज मैं बहुत खूश हूँ मामा, जब मैं आपको खूश देखती हूँ तो मुझे भी बहुत खुशी होती है अब हमारी चिंता खतम हुई घर बन गया अब हमें बार्षों से भी कोई डर नहीं है उसी जंगल में गोरी कवी रहती थी जो बहुत अमीर कवी थी उसे तो हर समय अपने गहने सजाने के इलावा कोई काम ही ना था कालू जी अब एक रानी हार अगर मुझे ला दो तो फिर मेरे गहने पूरे हो जाएंगे और मुझे कुछ नहीं चाहिए जब रानी हार आ जाएगा तो फिर कोई नई फर्माईश होगी तुम्हारी तुम्हारा गहनों का शोक कभी पूरा नहीं होगा सेठ कालू की पतनी हूँ अगर दूसरों से अलग नहीं दिखूंगी तो कैसे पता चलेगा दूसरों को के मैं आपकी पतनी हूँ हाँ ये तो है चलो अब जल्दी से गहने रखो क्यूंके आज हमें कभूतर के घर पार्टी पर जाना है कवे ने अभी ये बात की ही थी के उसे सब हिलता हुआ दिखाई देता है गोरी बर्तन हिल रहे हैं और वो देखो खिड़की और दरवाजा भी हिल रहा है कालू भागो घर से बाहिं निकलो भुकम है ये भुकम है उससे पहले के वो दोनों घर से निकलते एक जोर की गूंजाती है उनके घर की छट गिरती है हर तरफ शोर था बचाओ बचाओ की आवाजें आ रही थी गोरी दरवाजे के नीचे दबी हुई थी घर का मलबा उनके उपर गिरा पड़ा था चिडिया का निया घर तूट चुका था उसकी बेटी गुडिया छट के नीचे दबी अपनी माँ को आवाजें दे रही थी गुडिया मेरी चान मैं निकालूंगी आपको मैं अभी निकालूंगी आपको कुछ नहीं होगा वो पूरा जोर लगा कर छट की बड़ी लकडिया उठाने की कोशिश कर रही थी मगर वो कमजोड चिडिया ये सब कैसे कर सकती थी मगर उसकी ममता उसे बैठने भी तो नहीं दे रही थी लकडियों के धेर के उपर कबूतर बैठा हुआ था जो आपसे चंद मिनट पहले उसका घर था उसे तो उसकी पतनी की आवाज भी सुनाई नहीं दे रही थी वो रो रहा था और सोच रहा था लूसी अगर मैंने आपकी बात मान ली होती और सुभा आपके साथ नदी पर चला गया होता तो हम भूकम से बच जाते आप मरने से बच जाती मगर मुझे क्या खबर थी क्या पता था कि ये सब होने वाला है ऐसा भूकम पहले कभी नहीं आया पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ मिठो तो था ना तो रो रहा था और ना ही कुछ बोल रहा था वो तो हैरानी से अपना धागों से सजा हुआ घोंसला जमीन पर उल्टा पड़ा देख रहा था शायद कोई नहीं बचा होगा जिस जिस का पका लकडियों का घर होगा वो नहीं बचा होगा अगर इस भूकम से मेरे घोंसले का ये हाल है तो पक्के घर वाले पक्षी कैसे बच सकते हैं दूर से बुल बुल की भी रोने की आवाज आ रही थी थोड़ी देर के बाद पक्षी एक दूसरे के पास आना शुरू होते हैं सबसे पहले मिठू बुल बुल के पास जाता है बुल बुल हमारा जंगल चंद मींटों में उजड़ गया कोई नहीं बचा सब परबाद होगे मिठू मेरा अंडा खौंसले से गिर कर तोट गया मैंने बहुत कोशिश की अपने अंडे को बचाने की मगर मैं कुछ ना कर सकी बुल बुल दूसरे पक्षी ना जाने किस हाल में होंगे चलो हम जाकर उनकी मदद करते है रोता हुआ कबूतर मिठू को आवाज देता है कबूतर कोई चोट तो नहीं आई मुझे चोट आ जाती मैं मर जाता मगर मेरी लूसी ना मरती तो क्या लूसी बेहन घर के नीचे है हाँ वो बोल भी नहीं रही मैं कान लगा लगा कर देख रहा हूँ मगर कोई आवाज सुनाई नहीं दे रही सम मिलकर बड़ी लकड़ियां हटाओ जल्दी करो समय नहीं है फिर वो सम मिलकर लकड़ियां हटाते है और बुल-बुल जैसे ही तरवाजे की दहलीच दूसरी तरफ करती है तो लूसी खुन में भीगी हुई नीचे पड़ी थी उसकी सांसे रुक चुकी थी और अब तो उसके शरीर में खुन का एक कत्रा भी नहीं बचा था साथ रहेंगे, साथ जीएंगे, साथ मरेंगे बोलो मुझसे बात करो मिठ्टू कबूतर के कंदे पर पंक रहकर उसे होसला देता है कबूतर हमें दूसरे पक्षियों के पास जाना होगा हम लूसी को तो ना बचा सके हो सकता है हमारी किसी और को जरूरत हो फिर वो सब वहां से उड़ते हैं कालू कवा गोरी का पंक देख देख कर रो रहा था कबूतर, मिठ्टू और बुलबुल कवे के पास जाते हैं मैं लुट गया कबूतर, मैं लुट गया तुम्हारी भाबी मर गई ये पंक, ये पंक नजर आ रहा है उसका उसके सर पर छद गिरी थी, जब भूकम आया मेरा अंडा तूट गया और लूसी भी बचना सकी कवे हमें एक दूसरे को होसला देना होगा एक दूसरे के दुख को कम करना होगा दूर से चिड्या की आवाज सब के कानों में पढ़ती है बचाओ, बचाओ, मेरी मदद करो मेरी गुड्या को छट के नीचे से बाहर निकालो कोई मेरी मदद करो चुड्या की आवाज है, सब चलो वो मदद की कुछार लगा रही है, जल्दी चलो फिर वो सब वहाँ से उड़ते है मैं कब से आपको बुला रही हूँ मेरी गुड्या, मेरी गुड्या छट के नीचे जिनता है वो मुझे बुला रही है मुझे आवाज दे रही है मेरी गुड्या कबूतर, इस बड़ी लकडी को एक तरफ से उठाओ और मैं दूसरी तरफ से उठाता हूँ मिठू, बुल्बुल और चिड्या समिलकर लकडिया हटाते है ममा, मैं यहाँ हूँ, मैं ठीक हूँ ममा ये खिड्यकी मेरे उपर से हटाए फिर वो सब गुड्या को सुरक्षत खिड्की के नीचे से बाहिर निकाल लेते हैं वो सब डरे हुए थे, वो एक दूसरे को छोड़ कर नहीं जाना चाहते थे ऐसा लग रहा था, जैसे अब भी जंगल हिल रहा हो वो सब पक्षी भूकम को लेकर इतना डर गे थे कि वो लमहा उनकी आँखों के सामने से जाही नहीं रहा था शाम के बाद रात हो जाती है वो सब एक पेड़ पर बैठे हुए थे रोज की तरहा चांद रोशन था और वो सब बैठे एक दूसरे की तरफ देख रहे थे उन्होंने आज के दिन बहुत कुछ खोया था किसी ने मा, किसी ने पती, तो किसी ने अंडा हुकम ने सब कुछ हिला कर रख दिया था गुडिया अपनी ममा के पंखों में छुपी हुई बैठी थी वो सब बेखर होगे थे मगर परकरती के कामों में किसी का जोर नहीं प्यारे दोस्तों, जिंदगी को खुशियों से जीओ खुश रहो, मगर ये कभी ना भूलो कि जिंदगी तो दो पल का खेल है आपका धन्यवाद वो पक्षी दूसरे जंगल से आये थे और उन्हें सागर की दिशा में जाना था लेकिन वो थोड़ा आराम करने के लिए एक पेड़ पर बैठ जाते हैं चुडिया, मैं तो बहुत थक गया हूँ मुझसे तो और उड़ा भी नहीं जा रहा हम सब थके हुए हैं लेकिन हमें सफर तो करना ही होगा ऐसे अनजान जंगल में रात कैसे गुजारेंगे और फिर तोते की नजर सामने एक घर पर पड़ती है दोस्तों वो सामने एक घर है हम सब वहाँ जाते हैं और आज की रात उस घर में गुजारते हैं और फिर सुबहा होते ही अगला सफर शुरू करेंगे नजाने वो घर किस पक्षी का है क्या वो हमें आशा देगा अपने घर में हम एक बाढ़ जाकर पूछ लेते हैं ऐसा भी तो हो सकता है कि वो पक्षी द्यालू हो और हमें आज की रात अपने गर में रख ले और फिर वो सब उस घर की तरफ जाते हैं कबूतर घर के दर्वाजे पर दस्तक देता है लेकिन अंदर से कोई आवाज नहीं आती वो फिर से दस्तक देता है इस घर में तो कोई भी नहीं है वो सामने तो और भी घर है मुझे तो ऐसा लग रहा है यहां कुछ बक्षी रहते हैं और इस समय वो भोजने ने के होंगे वो अभी ऐसे बातें कर ही रहे थे कि वहां एक कवा और कवी आ जाते हैं क्या छांग रहे हो हमारे घर में कुछ नहीं बहन ची हम परावासी बक्षी हैं सागर की दिशा में जा रहे थे ठगे थे उठते उठते और फिर हमने ये घर देखा तो यहां आगे आप हम सपर दिया करें और आज की रात हमें अपने घर में रख लें आपके बड़ी क्रिपा होगी हम पर लेकिन अगर हम तुम्हें बने बनाए घर ही दे दें तो फिर कैसा लगेगा तुम्हें ये सुनकर तो सब बहुत हैरान हो जाते हैं क्या क्या मतलब हम समझे नहीं आपके बात बात ये है कि वो साथ में जो दो घर खाली हैं वहां कुछ पक्षी रहते थे लेकिन वो अब यहां से चले गए हैं और अब ये घर हमारे कबजे में हैं आप तो बहुत अच्छे पक्षी हैं ऐसे ही दूसरे पक्षी कहते रहते हैं के कवे बहुत बुरे होते हैं सब जूट बोलते हैं लेकिन तुम मेरी पूरी बास सुन लो वो घर तुम ले सकते हो परन्तु बदले में किराया देना होगा तुमें किराया कितना किराया देना होगा हमें कुछ ज़्यादा नहीं बस तीन दाने चावलों के हर रोज एक घर के बदले में ये सुनकर तो उन सबके आंखें खुली की खुली रह जाती है लेकिन रात भी होने वाली थी वो ठके हुए भी थे इसलिए कबूतर दूसे दोसनों से पूछे बगार ही ऐसा कहता है हमें मनजूर है हम कल से हर रोज आपको चावलों के तीन दाने लाग्या करेंगे कबूतर ऐसा कैसे होगा हम कर लेंगे चिडिया बस कुछ दिन यहां ही गुजा लेते हैं और तब तक हमारे जंगल का मोसम भी ठीक हो जाएगा और फिर हम सागर की तरफ जाने की बज़े यहां से ही वापस चले जाएंगे चिडिया और तोते को भी कबूतर की बात अच्छी लगती है जल्दी जल्दी बताओ हमें कोई और भी काम है हमें स्वीकार है तो फिर जाओ और आज से तुम इन दोनों घरों में रह सकते हो और फिर तोता, कबूतर और चिडिया वहां से चले जाते हैं लेबिकालू कल से भाजन की जिंदा भी खतम हुई मुफ्त में भाजन मिल जाया करेगा लेकिन गोरी तुम तो जानती हो वो घर कितने कमजोर है अगर उन पक्षियों के उपर गिर के तो फिर मेरे कौन सा रिष्टेदार है ये पक्षी चात गिरती है तो गिरे लेकिन जब तक जिंदा है तब तक तो चावल खाएंगे मुफ्त में और फिर रात हो जाती है और वो दोनों सो जाते है दूसरी तरफ तोता, कबूतर और चिडिया इस बासे अनजान थे कि जिस घर में वो बैठे हुए हैं वो तो बहुत कमजोर है शायद इसी कारण बुल-बुल वो घर छोड़ कर दूसरे जंगल चली गई थी कबूतर भीया, अच्छा ही हुआ ये डील इतने भी महंगी नहीं है हम शाम को आते हुए एक-एक दाना चावल का लियाया करेंगे बस कुछी दिनों की तो बात है ये दिन ऐसे ही हमारे कराय के घर में गुज़ जाएंगे और फिर हम वापस लोड़ जाएंगे और फिर वो सब सो जाते है दूसरे रोच गोरी सुभा सुभा ही उनके पास आती है परावासियो कैसा लगा ये घर बेहन जी बहुत अच्छा है किराया भी कुछ ज़्यादा नहीं है ऐसा करना शाम से थोड़ा पहले ही हमारा किराया पुछा देना हम तो आज भोजन की खोच में नहीं जाएंगे चिंता ना करे कुवी बेहन हम पक्षी जबान के पक्के हैं हम शाम से पहले ही आपका किराया पुछा देंगे और फिर गोरी वहां से चली जाती है दोस्तो चलो देखते हैं इस जंगल में हमें खाने को क्या क्या मिलता है और फिर वो सब वहां से चले जाते हैं गोरी कुवी और कालु कुवा अपने घर के बाहर बैठे मज़े कर रहे थे कि वहां एक पक्षी आता है मैं बातनों का संदेश लेकर आया हूँ मैं पहले भी बता कर गया था कि आज रात इस जंगल में बहुत तेज पारिश के साथ दुफान आने वाला है बहतर यही है सब यहां से दूसरे जंगल चले जाएं दुफान बहुत तेज होगा ऐसा ना होके तुम मारे जाओ पक्षी जी सब चले के हैं यहां से इस जंगल में हम दोनों के सिवा दूसरा कोई नहीं है लेकिन तुम्हें भी चले जाना चाहिए पक्षी जी आप चिंता ना करें हमारा घर तो बहुत मजबूत लकडियों से बना है कैसा भी तुफान हो हमारा घर तूटने वाला नहीं है वो ऐसे बैठे हुए थे कि वहां कबूतर भी आ जाता है लो जी कव्वी और कव्वी आपका किराया कव्वे तुम तो कह रहे थे कि इस जंगल में और कोई दूसरा पक्षी नहीं है सब चले गए है लेकिन फिर ये कव्वी तर कहां से आ गया ये परवासी है इन्होंने वो बुलबुल वाला घर हमसे कराये पर लिया है जाते हुए बुलबुल वो घर हमें ही दे कर गए थी अब मैं जाता हूँ मेरे दोस्त मेरा इंतजार कर रहे है और फिर कवूतर वहां से चला जाता है वो घर तब बहुत कमजور है और तुमने लालच किया और मासून पकश्यों को बताई ही नहीं ये बात पकशी तुम जाओ हम देख लेंगे जो होगा और फिर वो पकशी वहां से चला जाता है गोरी कहीं ये पक्षी बताना दे उन्हें कोई बात इतना समय नहीं है उसके पास सबको अपनी अपनी जिनता है तुम चावल खाओ और छोड़ो उन छोड़े पक्षियों को वो पक्षी थोड़ा दूर जाता है तो उसके मन में विचार आता है इनको वोने उन बेचारे पक्षियों को ये बात नहीं बताई कि वो घर तो बहुत कमजोर है उर तुफान भी आने वाला है मुझे उन्हें ये बात बताना होगी नहीं तो बगवान मुझे माफ नहीं करेगा और फिर ऐसा सोचते हुए वो पक्षि वापस होता है दर्वाजा खोलो जल्दी करो मेरे पास समय थोड़ा है क्या बात है पक्षि दर्वाजा तो खोला ही था मैं मौसम का संदेश लेकर आया था आज रात बड़ा दुफान आने वाला है इसलिए इस जंगल के सब पक्षि ये जंगल चोड़कर दूसरे जंगल चले गए है लेकिन पक्षि कवार कवी तो इसी जंगल में रहते हैं उन्होंने ही हमें ये घर किराय पड़ दिया है मेरी बात मालो ये घर बहुत कमजोर है बुल बुल के थे ये घर इसलिए वो ये घर चोड़कर चली गई है वो कवे तो है ही लालची और उनके घर मजबूत हैं इसलिए वो यहां से नहीं गे लेकिन आब हम कहां जाएंगे इस समय तुम तीनों मेरे साथ चलो आज की रात तुम मेरे पास रुक जाना और फिर सुबह होते ही कोई बंदो बस्त कर लेना और फिर बस सब उस पक्षी की बात माल लेते हैं और उसके साथ चले जाते हैं कालू कल से किराया कुछ ज्यादा ना करने तीन चावल के दाने खाकर मेरा तो पेट ही नहीं बढ़ता हमारा घर तो बहुत मजबूत है और आज तुफान भी आने वाला है लेकिन वो घर इतने कमजोर है के वो तो थोड़ी हवा से ही गिड़ जाएंगे कवा और कवी ये नहीं चानते थे के कबूतर चीड़िया और तोता तो उस पक्षी के साथ चलेगे है वो तो घर में है ही नहीं मरते हैं तो मरे हमें क्या लेकिन अगर बच गे तो कल से पूरे दस दाने लूँगी मैं और फिर रात गहरी हो जाती है कवा और कवी सो जाते हैं आधी रात को गहरे बादल आते हैं और साथ तेज तुफान तुफान तो बहुत तेज था और बादल गरशते हैं फिर तेज हवा शुरू हो जाती है कवे का घर था तो बहुत मजबूत लेकिन शायद उन्हें उनके कर्मों की सजा मिननी थी और उनका घर जिस पेड़ पर था वो पेड़ तो पूरे का पूरा ही गिर जाता है वो पेड़ तो जर से ही उख़ड जाता है उस जंगल में कोई और पक्षी ना था सब बड़े दुफान के धर से चले गे थे लेकिन कवी और कवा अपने लालच के कारण वे ही मट जाते हैं इस कहानी से हमें सीख मिलती है जो किसी का बुरा सोचता है उसका भी हमेशा बुरा ही होता है प्यारे दोस्तों क्या आप बता सकते हैं कि घर का किराया कितना था और अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताना और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सबस्क्राइब भी जरूर करना